ओके इस वीडियो में मैं आपको इस नए वाले फुलम अप रैंक के सिजन के लिए तीन सबसे ज़्यादा बेस्ट करेक्टर कॉम्शन्स बताने वाला हूँ इन तीनों में से जो भी कॉम्बनेशन आपको सूट करेगा आपके रोल की हिसाब से उन्हें आप यूज़ कर सकते हो ये तीनों आपको बहुत ही ज़ादा हेल्प करेंगे रैंक पुश करते हैं तो हमारे जो सबसे पहला कॉम्बनेशन है वो एक खासकर उन लोकली जो की जायतर सोल में रैंक पुश करते हैं इस कॉम्बनेशन का अगर आप यूज़ करते हो तो आप बीना डरे हुए एनमे से फाइट ले सकते हो क्योंकि इसकी वज़े से आप कई बार सोल में दुवारा रिवाइब हो सकते हो तो बात करें एक्टिव स्किल की तो इसमें आपको यूज करने है दिमित्री करेक्टर का स्किल सोनिय करेक्टर की वज़े से अगर आपको पूरी तरह से डैमेज पढ़ जाता है तो आप उहाँ पर नहीं होते है आपको 3 सेकंड्स के लिए 150 HP का शील्ड पॉंट मिल जाता है जिससे अगर आप उस 3 सेकंड्स में किसी इनमी को मार देते हो ना तो आप उहाँ पर बढ़ जाते हो एंड नेरी केरेक्टर की से बहुत ही जाता है जिसकी वज़े से आपका गुलाल एक्दम पत्थर की जैसा हो जाता है अगर आपके बहुत ही नहीं करतार रहेगा फिर भी आपका घ्लौाल नहीं टूटेगा तो जो आप सुनिया और दिमित्री पी रिकावर हो जाएगा टूटली तो समाझ सकते हो ना यह कितना जदा आपको हेल्प करेगा अब इसके बाद आपको थर्ड पैसी करेक्टर में यूज़ करना है लुकईटा करेक्टर का स्किल्ट लुकईटा देखो यार फूल मैप के लिए एक मस्ट यूज़ करेक्टर है तो जो आप सोलो में दिमित्री, सोनिया, नेरी और लुकईटा करेक्टर को लेकर खेलोगे ना तो आपको बहुत ही जदा हेल्प करेगा आप काफी आसानी से डिफिकल्ट से डिफिकल्ट सिचुशन में सर्वाइब कर पाओगे और काफी अच्छा खासा प्लस भी निकाल अब हमारे जो second combination है ये भी बहुत ही जदा special है क्योंकि इसका use करोगे ना तो आपको वहाँ पे बहुत ही जदा HP मिल जाएगा आपको 400 प्लस HP मिल जाएगा सूच रहे हो जो आपके पस 400 प्लस HP होगा fight इदे time तो आपके बस कितना जदा advantage होगा आप कितना आसानी से किसी भी fight को निकाल सकते हो तो बात करे इस combination की active character के बार में तो इसमें आपको use करना है zen character का skill, zen character का अगर आप use करते हो तो आपको इसके वज़े से 12 seconds के लिए 60 का temporary HP मिल जाता है और साथ ही उस 12 seconds के अगर आप किसी भी healing item का use करते हो ना जैसे की inhaler हो गया medikit हो गया तो इससे आपको 75 percent जाधा health मिलेगा यान कि अगर आप normal medikit use करते हैं जो कि आपको totally 75 HP देता है तो हाँ पर आपको zen के वज़े से 56 extra HP मिलेगा यान कि zen के साथ एक normal medikit use करने से आपको totally 131 HP मिलेगा जो कि almost एक super medikit के बराबर है and 6 साथ अगर आप inhaler का use कर दें तो आपको 22 HP के वज़े totally 38 HP 26 साथ अगर आप damage हो जाते तो आपको heal करने में भी काफी जादा help कर देगा अब बात करें इस combination की passive characters के बार में तो इसमें आपको सबसे पहले slot में use करना है Antonio character का skill देखो Antonio का use करने से आपको 40 का extra HP shield points मिलते हैं जब भी आपको damage पढ़ेगा ना तो सबसे पहले आपका इस shield point आपका real HP घटता है तो basically ये normal HP की तरह ही काम करता है बड़ ये कुछ time के बाद खुद बाखुद recover हो जाता है तो यही फाइदा होता है shield point का बिना medikit के ही आपका shield point अपने आप recover हो जाएगा अब Antonio के बाद आपको second slot में use करना है shiny character का skill shiny character की वज़े से जब भी आप अपने active skill use करते हो ना तो आपको होँआ पर 50 का extra HP shield burn मिल जाते है यानि कि जो अब zen character का skill use कर गोना तो आपको 5 seconds के लिए 50 extra HP और मिल जाएगे जिससे फिर से आपको rushing करते हो वक्ति का अलग ही advantage मिलेगा अब shiny की जो ability है ना ये एक पर use होने के बाद 10 seconds के लिए cooldown पे चली जाती है यानि इस combination की जो 3rd passive character है इसमें आपको use करना है लुकेटा character का skill लुकेटा के बार मैंने आपको पूरी अच्छी तरह से बता दिया है कि जब आप 2 enemies को finish करते हो तो आपको 50 का extra HP slot मिल जाता है अब यहाँ पे मैं आपको पूरी अच्छी तरह से count करके बता जाता हूँ कि आपको इ अगर आपके पास 430 होगा न तो आप 1v1 fight को काफी आसानी से जीत जाओगे अब अगर आप राइंग पुश करते हैं अगर आपके बार में आपको अच्छी तरह से पता ही होगा कि इसकी वज़े से आपको EP मिलती है EP मोड में जो आप इससे HP मोड में convert करते हो तो आपको हर काफी ज़दा hard lobby आती है तो आप काफी देर तक zone के बाहर आराम से survive कर सकते हो अब मैं आपको बतायता हूँ कि passive characters में आपको कौन-कौन से characters use करने है तो सबसे पहले slot में आपको use करना है locator character का skill फिर second slot में आपको use करना है Maru character का skill Maru आपको long range fight ले दे time काफी ज़दा help करता है क्योंकि इसकी वज़े से जब भी आप long range से enemies को damage करते हो न तो उसको 25% तक का extra damage पड़ता है जिसे कि किसी भी long range fight को जीता काफी ज़दा easy हो जाता है अब जो third slot है इसमें देखो अगर आप बहुत ही ज़दा safe खेलना चाते हो न season के starting में बिल्कुल भी risk नहीं लेना चाते हो तब आप यहाँ पर मिशा करेक्टर का use कर सकते हो मिशा की वज़े से एक तो आपका driving speed 10% ज़दा बढ़ जाता है अगर आप गाड़ी चलाते हो न तो आपकी उपर किसी भी enemy का default aim नहीं आता है अगर आपकी उपर coin मी अच्छी नहीं करते हो तो आप मिशा की जगह एलाइट एंड्रू का use कर सकते हो एलाइट एंड्रू की वज़े से आपका wish का durability बहुत ही जादा बढ़ जाता है और फुल में पर देखो wish काफी ज़दा matter करता है अगर आपकी पास पहले से लेवल 3 एफी लेवल 4 का wish है और उपर से अ आफी आसाने से short range या फी long range fight को जीत सकते हो तो यह थे इस season में rank push करने के लिए 3 सबसे ज़्यादा बढ़िया combination मेरे हिसाब से आपको इन में से जो भी combination सबसे ज़्यादा suit करता है उसे आप use कर सकते हो अब अगर आपको यह वडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाक जेर पर नहीं तो इसे subscribe कर देना तो तब तक लिए bye bye मिलते हैं एक और वीडियो में